ब्रेक के बाद एक बार फेरा आप सभी का स्वागत है प्रदेश में बढ़ते स्क्रब टाइफस ने लोगों में संसनी फैला दी है जियां शिमला के IGMC में अब तक 60 से लेकर 70 मामले स्क्रब टाइफस से जुड़े सामने आए है स्क्रब टाइफस एक घास में पनपने वाला जीवानू है जिससे बुखार हो जाता है और जो जान लेवा साबित हो रहा है प्रदेश में अब तक इस बिमारी से चार लोगों की मौत हो चुकी है IGMC में हर रोज स्क्रब टाइफस के नए मामले सामने आ रहे है हिमाचल परदेश में स्क्रब टाइफस फैलने से चार लोगों को अपनी जान कवानी पड़ी है शिम्रस्तित इंद्रागांथी मेडिकल कॉलेज में हरो स्क्रब टाइफस से ग्रसित मरीज पहुँच रहे हैं डॉक्टर रमेश ने कहा कि इस रोग से चार लोगों की मौत हो चुकी है उनने कहा कि इस क्रब टाइफस होने पर तेज बुखार होने के साथ साथ शरीर के सभीयंग काम करना बंद कर देते हैं प्रदेश में स्क्रब टाइफस से मौरतों का सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है वहीं डॉक्टर स्क्रब टाइफस को घंबीरता से लेने के सुझाब दे रहे हैं कैमरा परसन कुल्दीब सिंग कवर के साथ हिमाचल आजकल के लिए शिमला से नीरु शर्मा करमचारी संग ने नीगम के अधिकारियों को इस बावत अवगत भी करवाया मगर कोई भी कारवाई नहीं हुई पेशाई रिपोर्ट खस्ता हाल ये भवन राज्य परिवहन नीगम के देहरा डिपु का है भवन की छट से सिमेंट गिरता रहता है और परसाथ में पानी टपकता है निगम के करमचारी छट गिरने के डर से दहशत में रहते हैं मगर विभाग इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है देहरा डिपु के करमचारी संके नेता मोतिलाल ने कहा कि विभाग के अधिकारियों को इस बारे में कई बार बताया गया मगर कोई सुनवाई नहीं हुई हैचरडी बर्शाव का बहुत बुरा हाल है क्योंकि इसकी कोई भी करमचारी को बहुत खतरा है दूसरी और देहरा डिपु के परबंदक महिंदर सिंग राणा ने कहा कि महा परबंदक को इस बारे में दो साल पूरु बताया था और एक बार टेंडर भी हुए थे मगर आज तक कोई काम शुरू नहीं हुआ इसमें जैसे आपने भी अभी देखा है अम भी इंस्पेक्ट किया है इसमें काफी खत्रा है विल्डिंग गिरने का डारा है बर्साथ के दिनों में तो काफी साबदाने से प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के सदसे जितेंद्र चंदेल ने भाषपा सरकार पर बिलासपूर की अंदेखी का आरोप लगाया है उन्होंने कहा कि विकास के नाम पर प्रदेश सरकार ने कुछ नहीं किया बलकि केंद्र के योजनाओ को अमली जामा पहना प्रदेश सरकार वहवाही लूटना चाहती है प्रदेश कॉंगरस पार्टी ने राजय सरकार पर विकास के मामले में भेदभाव पुरन रविया अपनाने का आरोप लगाया है कॉंगरस समीती के सदस्य जितेंदर चंदेल ने बिलासपूर में पत्रकारों से बाचीत में कहा कि भाचपा सरकार ने बिलासपूर जिला से विकास के मामले में जम कर भेदभावत किया है और सदर की जनता को धोखा दिया है उनन कहा कि भाचपा के नेता जूट बोलकर केंदर सरकार से आने वाले पैसों को अपना बता कर जनता में वहवाही लूटने का प्रियास कर रहे हैं कि सरकार के समय विकयास आतमक नीतियों का परचार किया जाएगा परविंदर शर्मा सेवन सी हिमाचला अजकल बिलासपूर उना जिला के कुटलेहर विधानसभाग शेतर में जिलास्तरिये खेलों का आयोजन किया गया जिसमें जिला के 47 स्कूलों के लगभग 450 खिलाडियों ने हिस्सा लिया मुख्य संसदिय सचे विरेंदर कवर ने विजेता को समानित किया उना जिला के विधानसभा शेतर कुटलेहट के धमांदरी राजगिया उच विद्याले में जिला स्तरिये खेलों का समापन हुआ इस अफसर पर मुख्या सांसदिया सचिव, शिक्षा एवं लोक निर्मान, विरेंदर कवर मुख्या महमान के रूप में शामिल हुए जिला स्तरिये इन खेलों में जिले के 47 स्कूलों के लगबग 450 खिलाडियों ने हिस्सा लिया इस अफसर पर विरेंदर कवर ने जीतने वाली टीमों को सम्मानिज भी किया इस मौके स्कूली बच्चें द्वारा सांस्क्रितिक कारेकरम भी पेश किये गए इस मौके सांसदिय सचिव विरेंदर कवर ने कहा कि परदेश सरकार खेलों को बढ़ावा देने के लिए प्रयासरत है जिले के खिलाडियों ने परदेश वे देश के इलावा परदेश तर पर जिले का नाम रोशन किया है इनोंने कहा कि खिलाडियों को परदेश में प्रोसाहिद करने के लिए नौकरियों में आरक्षन दिया जा रहा है। इनोंने के खिलाडियों में आरक्षन दिया जा रहा है। चुछते गीत् घ्रते भी गए कहते भी गए आजादी के परवाने जीना तो उसी का जीना है। जो मरना वतन पे जाने ऐ वतन ऐ वतन हमको तेरी गसम तेरी राहों में जां तक लुटा जाएंगे भूल क्या चीज़े हैं तेरे पजमों पे हम भेंट अपने सरों की चड़ा जाएंगे ऐ वतन ऐ वतन हमको तेरी पसम तेरी राहों में जां तक लुटा जाएंगे ऐ वतन ऐ वतन और अब जाते जाते एक बार फेर नज़र डाल लेते हैं अब तकी मुख्य सुर्खियों पर मनाली व मंदी दौरे के दौरान मुख्य मंत्री धूमल ने किये ताबर तोड उद्खाटर ने शुना म्याद मंदी में बस तैंटा किया उद्खाटर केंद्री अमंत्री पवन बंचल ने कोईला अबंटन मामले में दी सफाई बोले के आड रिपोर्ट में है खामिया दोशी कंपनी के खिलाब होगी सक्त कारवाई बाजपा सांसद अनुराग ठाकुर ने नालागर वर्दून शेतर में की ताबर तोड जन सभाएं केंद्र पर लगाया प्रदेश से भेद भाव कारूँ प्रडमूल कॉंग्रेस ने भी हिमाचल के चुनावी मौसम में ठोकी ताल प्रदेश की अर्टब जान सभा सीटों पर चुनाव लड़ने का किया एलान देव भूमी हिमाचल प्रदेश की जादातरीन खबरों को देखने के लिए हरोस इसी समय पर देखते रहिए सेवन सी हिमाचल आजकल फिलाल इस बुलेटन में बस इतना ही है मुझे यानी की दिक्षा कहुली को दीजिए इजाज़त देश और दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए आप बने रहिए सेवन सी के साथ नमस्कार तुम मुझे यूँ भुला ना पाता है आगे अन्फोगेरबल हिमाचल